Hello friends, welcome back to our YouTube platform Vk Learning Hub. Hope you are doing well. तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट आपके लिए लेकर आया हूँ। Indian oil corporation limited IOCL में दोस्तों यहाँ पर काफ़ी अच्छी नंबर ऑफ वैकेंसीज निकल कर सामने आई है। ये पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन हम डाउनलोड करके आपके सामने पेश करेंगे। एंड ये जो रिक्रूटमेंट है दोस्तों ये परमानेंट है एंड कोई भी फेक नोटिस ये नहीं है। पाइपलाइन डिवीजन में यहाँ पर ये वैकेंसीज निकल कर आई है, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। एंड चलिए बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूँ, अगर चैनल पर नए हैं तो जल्दी से यहाँ पर सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि रेगुलर अपडेट्स आपको मिलती रहे। और साथ ही दोस्तों प्रीवियस ईयर कोई भी आपको एग्जाम चाहिए हो SSC से, या फिर जैसे कि अभी हाल ही में एनएफएल का रिजल्ट आया है तो उसका भी आपको प्रीवियस ईयर जो अभी हाल ही में एग्जाम हुआ है वो पूरी रिस्पॉन्स शीट आपको मिल जाएगी एक दो दिन में। एंड साथ ही अगर हम बात करें रेगुलर Current Affairs की तो वो भी आपकी मंथली यहाँ पर अपलोड होती रहती है। रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। और ये वीडियो अगर आपको यूजफुल लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें एंड शेयर करें अपने फ्रेंड्स में।
लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।
तो चलिए गाइस यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे जैसा कि आपने देखा है यहाँ पर जो IOCL में नंबर ऑफ वैकेंसीज है लगभग 135 प्लस यहाँ पर आपके लिए ये वैकेंसीज रहने वाली हैं। अभी हाल ही में ये नोटिस है कल का, तो चलिए इसे डाउनलोड करते हैं। एंड जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे हम ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। या फिर आपको क्या करना है दोस्तों, गूगल पर जाना है और वहाँ पर IOCL में अगर आप लिखेंगे IOCL dot pipeline division में तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे टॉप में ही आपको ये मिल जाएगा। एंड यहाँ पर जैसे ही आप इस लिंक पर जाएंगे, आपको वैसे भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, वहाँ से भी आप यहाँ तक पहुँच सकते हैं। ऑफिशियल ये पूरा नोटिफिकेशन रहने वाला है जो आपके सामने है। तो चलिए इसे डाउनलोड करते हैं। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे डेट ऑफ नोटिफिकेशन मतलब कल की ही है चौबीस एक दो हज़ार बाईस। और यहाँ पर जो एडवर्टीजमेंट नंबर है वो आप देख पा रहे होंगे P L H R E S T B रेक्टी यहाँ पर 2022, ये दोस्तों ध्यान में रखेंगे 2022 का भी हाल ही में जारी हुआ नोटिस है। लास्ट डेट सबसे इंपॉर्टेंट है, डेट को याद रखना, तो यहाँ पर देख लेंगे last date and end time जो है दोस्तों रिसिप्ट ऑफ अठारह दो दो हज़ार बाईस तक यहाँ पर इन्होंने एप्लीकेशन फीस या फिर एप्लीकेशन जो है फॉर्म भरने की डेट दी गई है। तो चलिए इसे देखते हैं इसमें क्या कुछ दिया गया है। हाँ, जो वैकेंसीज हैं वो ज़्यादा नंबर ऑफ अलग अलग स्टेट में नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अलग अलग जगह के लिए अलग अलग वैकेंसीज यहाँ पर दी गई है। और ये जो पूरी वैकेंसी होने वाले हैं दोस्तों, तो ये देख पा रहे होंगे जूनियर इंजीनियर, और यहाँ पर अगर आपने आईटीआई रखा है या फिर डिप्लोमा है तो यहाँ पर आप एलिजिबल होने वाले हैं। तो recruitment for filling non executive vacancies in pipeline division, इस चीज़ को आप जरूर से ध्यान में देंगे। तो चलिए यहाँ पर एप्लीकेशन, यहाँ पर वैकेंसीज जो डिवीजन किया गया है पाइपलाइन डिवीजन में, वो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जैसा कि अलग अलग स्टेट के वाइज है। तो यहाँ पर आप एक चीज़ और ध्यान देंगे, जो आप अप्लाई करेंगे तो अपनी स्टेट के अकॉर्डिंग या फिर अपने नियर बाई स्टेट के अकॉर्डिंग ही करें, क्योंकि जो एग्जाम होने वाला है वो भी इन्होंने डेट दी गई है और एक ही तारीख को जो है वो एग्जाम होएगा। तो यहाँ पर आप इस चीज़ का जरूर से ध्यान में देंगे तो फॉर्म फिल करते टाइम। तो बाकी आप यहाँ पर अपने स्टेट के अकॉर्डिंग वैकेंसीज की डिटेल देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है, लगभग ऐसी ही होती हैं, लेकिन आपको अच्छी खासी यहाँ पर अलग अलग स्टेट में अपने पर्टिकुलर यहाँ पर वैकेंसी देखने को मिल सकती हैं। जैसे वेस्ट बंगाल में आप देखेंगे अनरिजर्व की यहाँ पर एक है, और इसी तरह टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज में भी देख सकते हैं, अनरिजर्व की भी देख सकते हैं, अलग अलग कैटेगरी वाइज भी यहाँ पर दी गई है। उत्तर प्रदेश में देखेंगे तो जैसे नंबर ऑफ वैकेंसी जो है तीन है। अब यहाँ पर जो ई है दोस्तों वो इंजीनियर असिस्टेंट है, मतलब आप अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, और जो टी ए है दोस्तों वो आईटीआई वालों के लिए है। इस चीज़ को आप यहाँ पर नोट करेंगे और अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो भी आपकी एलिजिबिलिटी है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर देख पाएंगे। ई ए जो है वो डिप्लोमा वालों के लिए है, और यहाँ पर जो ऑपरेशन है एंड इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल ये आपकी ट्रेड्स जो है वो लिखा गया है। तो ऐसे ही बिहार में देखेंगे तो उसकी भी नंबर ऑफ वैकेंसीज अलग अलग है, झारखंड के में भी अलग अलग है।
तो वो अपने अकॉर्डिंग जो भी आप स्टेट से बिलोंग करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर देख लीजिएगा। जैसे हरियाणा की बात करें तो यहाँ पर टीए में वैकेंसी है दोस्तों और एक वैकेंसी है सिर्फ अनरिजर्व की। पंजाब में अगर हम बात करें तो वो भी टीए की है। उत्तर प्रदेश में काफ़ी अच्छी खासी हैं, तो इस चीज़ को आप अच्छे से एनालाइज करेंगे अपने अकॉर्डिंग। ये सारी वैकेंसी डिटेल है अलग अलग कैटेगरी वाइज और अलग अलग स्टेट में अलग अलग वैकेंसी यहाँ पर दी गई है। जैसे आंध्र प्रदेश में यहाँ पर देखेंगे total number of vacancy TA की पंद्रह है, ई ए की आप अलग अलग तरीके से देख लेंगे तो उसी तरह से आप देख पा रहे होंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। तो इस नोटिफिकेशन में आप एक चीज़ नोट करेंगे, एज लिमिट दोस्तों वो है आपके यहाँ पर 18 ईयर से लेकर दोस्तों अगर आप 26 तक हैं तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो 18 साल से 26 साल तक आप इसको अगर उम्र में आते हैं चौबीस एक दो हज़ार बाईस के अकॉर्डिंग तो आप इसे फॉर्म फिल कर सकते हैं। एंड साथ ही एसेंशियल एजुकेशन की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बताया दोस्तों, अगर आपने कहीं भी इंजीनियर असिस्टेंट मतलब ई ए लिखा देखा होगा ऊपर वैकेंसी में, तो उसकी जो आप मतलब है वो इंजीनियरिंग असिस्टेंट है और मैकेनिकल जो एम ई सी एच है वो मैकेनिकल को शो करता है और साथ ही ये ग्रेड फोर की जो आपकी जॉब रहने वाली है। कौन कौन एलिजिबल है वो देख लीजिएगा। थ्री टाइम आपके पास पूरा जो है डिप्लोमा होना चाहिए या फिर two year through lateral entry after I T I of minimum one year duration. तो इस चीज़ को भी आप जरूर से ध्यान में देंगे। कौन कौन एलिजिबल है तो वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग और ऑटोमोबाइल जो है यहाँ पर ट्रेड एलिजिबल होने वाली है विद पचपन परसेंट आपके इसमें मार्क्स मिनिमम होने चाहिए। इसी तरह इलेक्ट्रिकल असिस्टेंट की हम बात करें दोस्तों तो इलेक्ट्रिकल में ग्रेड फोर के लिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हो डिप्लोमा या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में तीन साल का डिप्लोमा या फिर two year through lateral entry after I T I of minimum one year duration, पचपन परसेंट मिनिमम आपके होने चाहिए। तो इसी तरह इन चीज़ों को ध्यान में देंगे। एंड इसी तरह engineering assistant T and I में है ग्रेड फोर, उसके लिए भी आपको तीन साल का डिप्लोमा चाहिए होगा और रेलेवेंट जो भी आपकी डिसिप्लिन है उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। टी एंड आई में अगर आपने इन सभी ट्रेड से जो है अगर डिप्लोमा कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इंजीनियरिंग असिस्टेंट ऑपरेशन की अगर हम बात करें तो ये एक काफ़ी कॉमन है और इसे ध्यान देंगे दोस्तों। यहाँ पर ग्रेड फोर जो ऑपरेशन में जैसे कि मैंने बताया तो ऑपरेशन में आप सभी जो है लगभग यहाँ पर इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर आपने chemical engineering, mechanical, automobile, electrical, electronics इन सभी जो है ब्रांच में डिप्लोमा कर रखा है तो, तो ऑपरेशन में आप अप्लाई कर पाएंगे। और जैसे कि मैंने आपको बताया टी ए दोस्तों तो वो है टेक्निकल अटेंडेंट। ये दोस्तों आपके टेंथ के पास I T I होना चाहिए, तो I T I base पे यहाँ पर टेक्निकल अटेंडेंट है, ग्रेड वन में आप काउंट होंगे, इस चीज़ को भी नोट करेंगे। नेक्स्ट अगर हम क्या इंपॉर्टेंट है वो देखें तो दोस्तों जो भी आपको टाइम पीरियड या फिर जो आपकी एज रिलैक्सेशन होता है वो आप सभी को पता है तीन साल नॉर्मली होता है, वो अपने गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग है। सबसे इंपॉर्टेंट आता है पे एंड पर्क्स, क्या आपकी सैलरी यहाँ पर रहने वाली है दोस्तों। काफ़ी अच्छी अमाउंट रहती है नॉर्मली अगर हम देखें तो पे एंड पर्क्स में आपकी बेसिक होगी दोस्तों पच्चीस हज़ार से एक लाख पाँच हज़ार यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपका बेसिक होगा, ग्रेड फोर में काउंट होंगे। एंड इंजीनियरिंग असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के यहाँ पर बात है। और अगर हम बात करें टेक्निकल अटेंडेंट वन ग्रेड के लिए तो वहाँ पर आपका तेईस हज़ार जो है नॉर्मल बेसिक रहता है। बाकी इसके अलावा बेसिक पे डी एच आर ए वो सब तो जो भी एक पी एस यू के अकॉर्डिंग जो आता है वो सब आपके यहाँ पर रहते हैं। कट ऑफ डेट के अकॉर्डिंग आपको एज का मैंने बता दिया है चौबीस एक दो हज़ार बाईस के अकॉर्डिंग आप छब्बीस साल तक ही होने चाहिए। एप्लीकेशन फ़ीस काफ़ी नॉमिनल है, देख पाएंगे सिर्फ सौ रुपये यहाँ पर आपकी फ़ीस रहने वाली है। एज में क्या रिलैक्सेशन है वो मैंने आपको बता दिया है, जो नॉर्मली होता है पाँच साल एस सी एस टी के लिए, तीन साल ओ बी सी के लिए, ये सभी जो है कॉमन है, अपने अकॉर्डिंग आप देख लीजिएगा जिस भी आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। सिलेक्शन मेथोडोलॉजी क्या होगी दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्या आपका एग्जाम में आने वाला है ये आपको जानना होगा। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है एक चीज़ ध्यान करेंगे, रिटन टेस्ट होगा दोस्तों, उसके बाद आपका एक स्किल जो है S P P इन्होंने नाम दिया है, मतलब एक फिजिकल टेस्ट आपका स्किल टेस्ट भी होगा। इस चीज़ को जरूर से ध्यान में देंगे एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहने वाला है वो है दोस्तों कि आपका जो एग्जाम होगा वो रिटर्न होगा सिर्फ एक और सीबीटी जिसमें सौ क्वेश्चन आपके पास होने वाले हैं दोस्तों। सौ क्वेश्चन में आपके यहाँ पर पचहत्तर क्वेश्चन जो है सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आपको अपनी ट्रेड से रिलेटेड मिलेंगे और यहाँ पर दोस्तों सेवेंटी फाइव जो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है दोस्तों वो आपको नॉन टेक मिलेगा, जिसमें सभी आपको GK GS, reasoning, math, English ये सभी आपको देखने को मिलेंगे। और एक और चीज़ जरूर ध्यान रखेंगे, यहाँ पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाली है, उस चीज़ को भी आप यहाँ पर नोट कर लेंगे। तो ये पूरा मेथडोलॉजी है और क्या कुछ जो भी रिटन टेस्ट में आपको देखने को मिलेगा वो यहाँ पर इन्होंने दिया गया है, वो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर चाहें तो। सबसे इंपॉर्टेंट है एग्जाम की डेट कब होगी, तो यहाँ पर सत्ताईस तीन दो हज़ार बाईस को दोस्तों एग्जाम देने के लिए भी यहाँ पर बोल दिया गया है। संडे के दिन आपका एग्जाम रहने वाला है। Written test shall be held tentatively है वैसे तो, लेकिन फिर भी आप मोस्ट प्रोबेबली इसे मान सकते हैं। साथ ही आपका जो मैंने बताया आपको सौ क्वेश्चन रहने वाले हैं, जिसमें पचहत्तर क्वेश्चन जो है आपका ट्रेड रिलेटेड है, पच्चीस क्वेश्चन में आपको aptitude, reasoning, English, numerical aptitude मतलब जनरल नॉलेज ये सभी देखने को मिलेंगी। और यहाँ पर देखेंगे जो आपका टाइम होगा दोस्तों वो आपका नाइन्टी मिनट्स होगी और नो नेगेटिव मार्किंग, यहाँ पर इस चीज़ को जरूर से ध्यान में रखेंगे। एंड ड्यूरेशन ऑफ अगर हम बात करें written test P W B D candidates के लिए जो है एक सौ बीस मिनट ड्यूरेशन हो जाता है। आगे देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर जो पूरा ऑफिशियल सिलेबस पैटर्न है वो आपको यहाँ पर देख लिया है। जो भी डिप्लोमा में काउंट होता है आप सभी को पता है, नॉर्मली पावर ग्रेड टाइप का एग्जाम आपको देखने को मिलेगा, बस इसका नंबर ऑफ क्वेश्चन इसमें हंड्रेड होने वाले हैं। एंड साथ ही अगर हम बात करें तो आपका स्किल जो फिजिकल टेस्ट यहाँ पर एस पी पी टी होता है वो भी आपका लिया जाएगा जो है रिटन टेस्ट के बाद। और लगभग इन्होंने जो है सिर्फ चार दिन का ही यहाँ पर गैप दिया है। बहुत फास्ट ये रिक्रूटमेंट है तो इसे जरूर से अप्लाई करें एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये रहने वाली है। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट से रिलेटेड यहाँ पर दिया गया है एंड कुछ गाइडलाइंस हैं उनको देख लीजिएगा। वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे वो देख लीजिएगा। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है वो हम बात करते हैं तो जनरल इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर कुछ दी गई हैं वो आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हो। बाकी आप ऑफिशियल इस को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो मैं लिंक दे दूंगा, उसके थ्रू आप यहाँ पर जा सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है कि कब से आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, तो candidate meeting the eligibility criteria can apply online from दोस्तों यहाँ पर ध्यान में देंगे चौबीस एक मतलब कल से ये एप्लीकेशन फॉर्म बिल्कुल शुरू हो चुका है, आप अप्लाई कर सकते हैं। और अठारह दो दो हज़ार बाईस, चौबीस से पच्चीस दिन जो भी आपको नॉर्मली पच्चीस अराउंड दिन मिल रहे हैं यहाँ पर, उनको आप यहाँ पर यूज़ करिएगा। तो अट्ठाईस अठारह दो अठारह फरवरी दो हज़ार बाईस तक इसे जरूर से फिल कर लीजिएगा और इसका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो अभी स्टार्ट हो चुका है। नेक्स्ट का इंपॉर्टेंट है कौन कौन सी फोटो आईडी वगैरह जो भी आपको पैन कार्ड वगैरह चाहिए होगा वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस ये दी गई हैं, इन सभी को जरूर से नोट कर लीजिएगा। और क्या पॉइंट रहता है उन पर अगर हम बात करें तो नॉर्मली हम सभी चीज़ों को कवर कर चुके हैं। सबसे इंपॉर्टेंट डेट मैंने आपको बता दी है कब से कब आप अप्लाई कर सकते हैं। इवन एग्जाम डेट आप इन्होंने दे दी है वो भी हमने बात कर ली है, मार्च में आपका एग्जाम हो जाएगा। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी फॉर्मेट है फोटो वगैरह का वो आप यहाँ पर देख लीजिएगा, कैसे अप्लाई करना है उसका प्रोसेस आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। फिर भी आपको डाउट हो तो आप इन ईमेल्स पर मेल कर सकते हैं, आपको जरूर से इसमें आंसर मिल जाएगा।
नेक्स्ट जो मैंने आपको बताया इंपॉर्टेंट डेट्स दोस्तों, इसका आप स्क्रीनशॉट जरूर से ले लीजिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चौबीस एक से आपका ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो चुका है, अठारह दो तक फॉर्म है। और यहाँ पर देखेंगे tentative date of downloading online admit card की भी यहाँ पर बता दी गई है। चौदह तीन दो हज़ार बाईस को शुरू हो जाएंगे आपका एडमिट कार्ड आने और सत्ताईस तक एडमिट कार्ड मिलेंगे और सत्ताईस तीन दो हज़ार बाईस मतलब संडे को दिन आपको एग्जाम होने वाला है। साथ ही फिजिकल जो टेस्ट होगा दोस्तों उसकी भी डेट आपको दे दी गई है, एक अप्रैल एक अप्रैल दो हज़ार बाईस को ही आपका यहाँ पर जो है एस पी पी टी टेस्ट होने वाला है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को आप जरूर से ध्यान में दीजिएगा। एंड अच्छी खासी यहाँ पर जो है जो वैकेंसी रहने वाली है और इंपॉर्टेंट क्या है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन था जो हमने आपके सामने शो किया है। फिर भी इस तक पहुँचने के लिए आप इन साइट्स पर जो है विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं P L A P P S dot Indian oil dot in. तो यहाँ से भी आप इन चीज़ों को रीच कर सकते हैं। तो यही एक छोटी सी नोटिफिकेशन थी जो मैंने आप सभी को देनी थी Iocl की तरफ से जो रिक्रूटमेंट अभी हाल ही में निकल कर आई है दोस्तों, काफ़ी अच्छी जो है जो वैकेंसी रहने वाली है। नंबर ऑफ वैकेंसीज आपको मैंने दिखा दी है, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये पूरी नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। एंड साथ ही अगर हम बात करें तो यही एक अपडेट थी जो आप सभी तक पहुँचानी थी दोस्तों। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी यूजफुल लगी होगी, तो प्लीज़ इसे शेयर करें एंड साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then live your life, live your dreams. Thanks for watching.
मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।